दोस्तों अगर आप स्टुडेंट होते हैं यह वीडियो आपके लिए बहुत कमाल के होने वाली है बस आप से उम्मीद है कि प्लीज इस वीडियो को पूरा देगा है अगर वीडियो पसंद आया ना आए कोई बात नहीं लाइक मत करो सब्क्राइब मत करो लेकिन यह वीडिय में 2020 में आपका सब कुछ अच्छा जाए इफ वांट टो टेक्स टू बीचेंज फोर यू और अगर आप चाहते हैं कि आपका बैंक बैलेंस बहुत जादा बढ़ जाए आपके पैसे आजए अगर आप चाहते हैं कि तीन किलमेट दाइरे में आपके सारे दोस्तों आपके पूड़ोसी आपके पर अच्छा सोचें अगर आप चाहते हैं कि आप जिन्दी के में कुछ बनना चाहते हैं अगर आप चाहते हैं कि आप कुछ करना चाहते हैं अगर आप चाहते हैं कि आपका सब कुछ बदल जाए आपके लाइफ इस्टैज बदल जाए तो दोस्तों क् इच्छी नहीं होगा, you have to change yourself, दोस्तो कुछ चीज़ें हम नहीं बदल सकते, it will be the same, दोस्तो कुछ चीज़ें हमाई जिंदिगें में नहीं बदलेगी, जैसे सूरज का ढ़लना, सुबह होना, रात के बाद सुबह होती है, दोस्तो इन्वार्मेंट हम नहीं बदल सकते हैं, ज Life will change when you change, दोस्तो लाइफ तब बदलेगी, जब आप अपने आपको खुद को बदलोगे, दोस्तो मैं उमीद करता हूँ कि आप अपने आपको बदलोगे, दोस्तो मैं चाहता हूँ कि 2019 में 2020 में आगर आप अपने बैंक बैलने चाहते हो, तो आप अपने आपको चेंज दोस्तो लाइफ दोस्तों लाइफ कभी उमीदों से ने बदल ली yht आती कि मैं उमीद करता हूँ मुझा सकती दो बदलोगे, एक न given लेαज drugiejयों दोस्तों दोस्तों लाइफ दोस्तों बदलती है, दोस्तों नमबर टू कि आसान की उम्मिद मत करो, खुद इन fraction, बलाइफ better करो, क्योंकि दोस्तो आसान हमारे हाथ में नहीं लेकिन better होना हमारे हाथ में है, so don't wish for less problems, wish for more skills, don't wish less challenge, wish for more wisdom, दोस्तो if you want to become a successful, read a success, आप जिस भी field में जाना चाहते हैं, आप जो भी बनना चाहते हैं तो दोस्तो उसे पढ़ो कहते हैं कि अगर आप 5 साल तक अपने फेवर टॉपिक को पढ़ोगे तो आप वर्ड गे 5% लोगों में सामिल हो सकते हैं दोस्तो आप देख सकते हो कि 100 successful लोगों की जीवनी उठा के देख लो सब में सिर्फ और सिर्फ दोस्तो एक बात कोमन थी क्वालिटी सेम है दे आर गुड लीडर दे आर गुड रीडर दोस्तो जितने भी successful people है उनकी quality से एक ही है कि वो सारे book पढ़ते थे उनकी book पढ़ने के habit थी उनकी आदत थी कि रोज book पढ़ते थे दोस्तो आप किसी भी successful people को देख सकते हो आज भी लोग जो भी successful people है वो भी उनकी आदत थी है कि वो book पढ़ते हैं और मैं दोस्तो आपको एक बात बता दूँ जो किताबे पढ़ते हैं जो knowledge रखते हैं उनको कभी कोई negative नहीं बोल सकता negative नहीं कह सकता तो दोस्तो good reader बनो बुक पढ़ने का अधर डालो दोस्तो आज का life में लोग इतना busy हो गया है कि books पढ़ना चाहते ही ने उनको books पढ़ना अच्छे न लगता तो दोस्तो मैं आपको कहना चाहता हूँ कि आप books पढ़ो अका books नहीं पढ़ पाते दोस्तो आप YouTube पे धेर सारी बहुत सारी वीडियो है motivation वीडियो है life journey वीडियो है आप उन सारी वीडियो को देख सकते हो success story देख सकते हो वह भी दोस्तो फिरी में है क्योंकि दोस्तो अगर आप जिंदिकी में कुछ बनना चाहते हो अगर आपको कोई AM है कुछ करना चाहते हैं तो दोस्तो आपको और प्रशेस को भी तो समझना पड़ेगा कि कैसी प्रशेस से किस प्रशेस की उप्योग करकर वह successful बना तो दोस्तो फिरी में है वीडियो प्लिस सारी वीडियो देखो अखरी में दोस्तों बस मैं आपको इतना ही कहने चाहता हूं कि आप अपना जीवन एक लक्ष पर निदायत करो अपने पूरे सरीर को उस एक लक्ष से भर दो और हर दूसरे विचार को अपने जिन्दिक से निकाल दो दोस्तों एक यही टिप्स पैस्ट है यही सफलता की दोस्तों उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आएक अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना थैंक यू सो मच चैहन बंदे मादरम